तो दोस्तों अगर आप Redmi 9A के यूज़र्स हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यू अपडेट आ चुका है Redmi 9A के अंदर, जो है 12.0.26.0 का एक सौ नब्बे एम बी का अपडेट है। इसकी इन्फॉर्मेशन मैंने अपने Telegram Channel पर दे दी थी। Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर आपको अपडेट्स की इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो Redmi 9A और Redmi 9i और Redmi 9i sport phone के अंदर तीनों ही डिवाइस के अंदर अपडेट आ चुका है, क्योंकि दोस्तों तीनों ही डिवाइस सेम है, Redmi 9i और Redmi 9A। ठीक है, तो Redmi 9A और Redmi 9i के अंदर न्यू अपडेट आ चुका है। तो इसके अंदर क्या क्या चीज़ें चेंजेस की गई हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर ओनली आपको सिर्फ फरवरी का सिक्योरिटी पैच मिल जाता है, जो कि बहुत बहुत अच्छी बात है, क्योंकि दोस्तों फरवरी का टाइम चल रहा है और फरवरी में ही आपको अब जो है सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों आप बोलेंगे कि कोई फ़ायदा अपडेट नहीं है अपडेट का, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो अपडेट तो बेफालतू का ही दिया गया है। अब दोस्तों आपको पता है कि एम आई यू 13 कब मिलेगा, तो दोस्तों एम आई यू 13 तो मुश्किल है इस फ़ोन के अंदर आपको देखने को मिले। ठीक है, ओनली इसके अंदर आपको Miui 12.5 का ही वर्जन देखने को मिलेगा और वो भी कंफर्म नहीं है कि कब तक मिलेगा। कंफर्म तो ये है कि मिल 100% मिलेगा आपको एम आई यू 12.5 का अपडेट और एंड्रॉयड 11 का। तो अभी ये एंड्रॉयड 10 बेस्ड अपडेट है। ठीक है, फरवरी का सिक्योरिटी पैच मिल चुका है, अपडेट कर लीजिए। अब दोस्तों बोले, आप बोलेंगे कि हमारे फ़ोन के अंदर तो नहीं आया है Redmi 9A और Redmi 9i के अंदर, तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक वीक के अंदर अपडेट देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो ये दोस्तों ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी मैंने आपके लिए बनाई थी। एक वीक का आप टाइम कर जो है लगा लीजिए तो आपको अपडेट देखने को मिल जाएगा। वैसे दोस्तों कभी भी अपडेट मिल सकता है। ठीक है, सिक्योरिटी पैच का अपडेट है, अपडेट कर लीजिए और जल्दी आपको एम आई यू 12.5 का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा Redmi 9A और Redmi 9i smartphone के अंदर। तो दोस्तों प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। और दोस्तों आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि आपके पास Redmi 9A है या Redmi 9i है, या Redmi 9A के अंदर कोई प्रॉब्लम आ रही है या Redmi 9i के अंदर कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो मैं इसके ऊपर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि अगर आपके दोनों फ़ोन के अंदर से कोई कमी आ रही है, कुछ बग्स आ रहे हैं, कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो मैं इसके ऊपर वीडियो ज़रूर बना दूंगा। तो दोस्तों प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए चैनल को।